महाराष्ट्र की सियासत में बीते दो महीनों से मचा घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। हर दिन राजनीति में नए नए ट्विस्ट नजर आते हैं। एक महीने पहले तक राज्य की सत्ता पर काबिज ShivSena दो फाड़ हो चुकी है। एक तरफ Uddhav thackeray हैं तो दूसरी तरफ Eknath Shinde हैं। एक महीने पहले तक Uddhav thackeray राज्य के सीएम थे, अब शिंदे के हाथों में राज्य की कमान है। लड़ाई पार्टी पर कब्जे को लेकर चल रही है। दोनों ही अपने दावे कर रहे हैं, जिसे लेकर जुबानी जंग तेज होती जा रही है। Eknath Shinde के साथ ShivSena के 55 में से 40 विधायक हैं। शिंदे की बगावत को ShivSena ने अब तक की सबसे बड़ी बगावत माना जा रहा है। इस बगावत ने न केवल Uddhav thackeray को मुख्यमंत्री पद से हटाया, बल्कि अब तो हालात ऐसे बनते जा रहे हैं कि उद्धव को पार्टी हाथ से खिसकने का डर भी सताने लगा है। पार्टी को बचाने के लिए अब उद्धव पूरी तरह से आक्रामक हो चुके हैं। वो पूरे एक्शन में नजर आ रहे हैं। पार्टी पदाधिकारियों के साथ लगातार मुलाकात कर रहे हैं। Uddhav thackeray के बेटे Aaditya Thackeray पूरे राज्य का दौरा कर रहे हैं। Uddhav thackeray ने शुरुआत में बागी विधायकों को वापस लौटने का समय दिया, लेकिन अब बात ShivSena पर अधिकार की है तो Uddhav thackeray एक्शन में नजर आ रहे हैं और शिंदे सरकार पर उनका हमला लगातार जारी है। वो शिंदे को कमजोर मुख्यमंत्री बता रहे हैं, क्योंकि शिंदे सरकार बने करीब तीन हफ्ते हो चुके हैं, पर अभी तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो पाया है। सीएम और डिप्टी सीएम मिलकर सरकार चला रहे हैं, जिसे लेकर सवाल उठ रहे हैं और अब तो मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर कई तरह के कयास भी लगाए जाने लगे हैं। नमस्कार, मैं हूं आंचल काद्यान, आप देख रहे हैं dblive की स्पेशल रिपोर्ट, जिसमें आज हम महाराष्ट्र की राजनीति को लेकर चर्चा करेंगे कि आखिर क्या कारण है जो अब तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हुआ। तो साथ ही बात करेंगे कि आखिर असली ShivSena किसके पास है। दरअसल कभी-कभी जीवन में कुछ ऐसी घटनाएं घट जाती है जो किसी को कहीं से कहीं पहुंचा देती है। महीने भर पहले तक ShivSena चीफ Uddhav thackeray महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री थे और अब उनकी जगह ShivSena विधायक Eknath Shinde मुख्यमंत्री है। सीएम पद पर कब्जा ShivSena का ही है, लेकिन यहाँ असली और नकली का खेल चल रहा है, क्योंकि Uddhav thackeray Eknath Shinde को शिवसैनिक ही नहीं मान रहे हैं। शिंदे की बगावत के चलते ही उद्धव की कुर्सी गई थी। उद्धव गुट शिंदे को अपने निशाने पर लिए हुए हैं, उन्हें पार्टी की गद्दारी करने वाला बता रहे हैं। तो दूसरी ओर Eknath Shinde खुद को असली शिवसैनिक बता रहे हैं। सत्ता हाथ से गई तो शुरुआत में Uddhav thackeray बैकफुट पर दिखाई दे रहे थे, लेकिन अब वो पूरी ताकत के साथ पलटवार के लिए तैयार हैं, क्योंकि जिस तरह से ShivSena की Eknath Shinde गुट ने अलग होकर महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर गठजोड़ की सरकार बना ली है, उसके बाद से ये चर्चाएं शुरू हो गई थी कि जल्दी ही लड़ाई चुनाव आयोग तक जाएगी। ShivSena के नाम और निशान को लेकर भी लड़ाई होगी। Sanjay Raut तो खुलकर बोल रहे हैं कि शिंदे की बगावत के पीछे BJP का हाथ है और BJP महाराष्ट्र में ShivSena को खत्म करना चाहती है, इसीलिए उसने शिंदे को सीएम बनाया है। शिंदे के सहारे BJP Uddhav thackeray को कमजोर करना चाहती है। शिंदे गुट का दावा है कि पार्टी के 19 लोकसभा सदस्यों में से बारह उनके साथ हैं। लोकसभा में स्पीकर ने उनके गुट के नेता को ही ShivSena विधायक दल के नेता के रूप में मान्यता दी है। महाराष्ट्र विधानसभा में भी विधानसभा अध्यक्ष ने शिंदे को ही विधायक दल का नेता माना है। शिंदे गुट के नेता को ही चीफ व्हिप माना गया है। मतलब साफ है कि thackeray परिवार के हाथों से ShivSena की कमान खिसक सकती है। पार्टी का नाम और निशान भले ही शिंदे को ना मिल पाए, लेकिन वो उद्धव को भी मिलना मुश्किल दिख रहा है। चुनाव आयोग ने इस मामले में सुनवाई के लिए दोनों गुटों को नोटिस जारी किया है। आयोग ने एकनाथ गुट को और Uddhav thackeray गुट को 8 अगस्त तक पार्टी पर अपने अपने दावों से संबंधित दस्तावेज जमा करने को कहा है। साथ ही आयोग ने दोनों पक्षों को पार्टी में विवाद पर अपना लिखित स्टेटमेंट देने के लिए भी कहा है। लेकिन सोमवार को Uddhav thackeray ने इस आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। दरअसल Uddhav thackeray की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई है, जिसमें कहा गया है कि सभी बागी विधायकों की अयोग्यता का मामला अभी तक कोर्ट में पेंडिंग है। ऐसे में आयोग ये तय नहीं कर सकता है कि असली ShivSena कौन सी है। आयोग का ये फैसला असंवैधानिक और जल्दबाजी में लिया गया है। इसके साथ ही याचिका में ये भी कहा गया है कि शिंदे गुट अवैध रूप से संख्या बढ़ाने और संगठन में नकली बहुमत बनाने की कोशिश कर रहा है। जो मामला अदालत के समक्ष विचाराधीन है, उसमें जांच करना न्यायिक कार्रवाई में हस्तक्षेप के बराबर है। इस तरह से ये अदालत का अपमान के बराबर है। एक तरफ जहां Uddhav thackeray ने चुनाव आयोग के फैसले को चुनौती दी है, तो दूसरी तरफ उधर शिंदे सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं, क्योंकि शिंदे सरकार को बने तीन हफ्ते बीत चुके हैं, लेकिन अब तक कैबिनेट का विस्तार नहीं हो सका है। तो वहीं अब महाराष्ट्र के सियासी हलकों में इस बात की चर्चाएं हैं कि कैबिनेट गठन में BJP लीडरशिप गुजरात पैटर्न लागू कर सकती है और इससे BJP नेताओं में डर साफ नजर आ रहा है। आशीष शेलार, सुधीर मुनगंटीवार, गिरीश महाजन और चंद्रकांत पाटिल जैसे वरिष्ठ नेताओं को मंत्रिपरिषद में हिस्सा दिए जाने की चर्चाएं अब तक चलती रही है और अब इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि इनमें से किसी को भी मंत्री पद नहीं मिल पाएगा। हालांकि इन नेताओं ने अब तक अपनी संभावनाओं को लेकर कोई भी टिप्पणी नहीं की है। दरअसल इन नेताओं को लगता है कि अभी कुछ भी बोलना ठीक नहीं होगा। बता दें कि गुजरात में विजय रूपाणी की जगह पिछले साल जब भूपेंद्र पटेल को सीएम बनाया गया था तो पूरे मंत्रिपरिषद को भी बदल दिया गया था। डिप्टी सीएम नितिन पटेल समेत तमाम नेताओं को गुजरात की कैबिनेट में जगह नहीं दी गई थी। कहा जा रहा है कि ऐसा ही फॉर्मूला महाराष्ट्र में लागू हो सकता है और पुराने चेहरों की बजाय कई नए लोगों को जगह दी जा सकती है। ऐसे में महाराष्ट्र BJP के दिग्गज नेता चुप रहने में ही अपनी भलाई समझ रहे हैं और हर सवाल के जवाब में यही कहते हैं कि पार्टी जो जिम्मेदारी देगी उसे उठाने के लिए हम तैयार हैं। पार्टी के जो नेता कैबिनेट में जाने को आतुर हैं वे अब भी खामोश हैं। BJP हो या शिंदे गुट के ShivSena विधायक, सभी शांत हैं। BJP नेता सुधीर मुनगंटीवार, गिरीश महाजन, आशीष शेलार, चंद्रकांत पाटिल फडणवीस सरकार में मंत्री थे, लेकिन इनमें से कोई भी खुले तौर पर यह नहीं कह रहा है कि हम मंत्री बनेंगे। इसका कारण है फडणवीस को लेकर BJP आलाकमान का बड़ा फैसला, जिसने सभी को चौंका दिया था। फडणवीस के सीएम बनने की चर्चा थी, लेकिन डिप्टी सीएम पद दिया गया। एक तरफ जहां मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर BJP नेताओं के मन में डर है, तो दूसरी तरफ मंत्रिमंडल का विस्तार न होने के कारण उद्धव गुट लगातार शिंदे गुट पर तंज कस रहा है और अपने हर एक बयान में साफ कह रहा है कि ये सरकार ज्यादा दिन नहीं टिकेगी। हालांकि सरकार नहीं चलेगी, ये बात शिंदे सरकार के गठन के बाद से ही कही जा रही है, पर अब इस मामले ने तूल तब पकड़ा जब खुद भारतीय जनता पार्टी के नेता की तरफ से ऐसा बयान सामने आया। दरअसल शनिवार को राज्य के BJP प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि हमने Eknath Shinde को सीएम दिल पर पत्थर रखकर बनाया है, जिसके बाद Uddhav thackeray ने शिंदे सरकार पर हमला तेज कर दिया। उन्होंने शिंदे गुट के सड़े पत्तों से तुलना करते हुए कहा कि पतझड़ से सड़े पत्ते झड़ गए हैं। यानी अपने बयान से thackeray साफ इशारा कर रहे हैं कि सरकार नहीं चलेगी। और सिर्फ Uddhav thackeray ही नहीं बल्कि ShivSena नेता Sanjay Raut ने भी शिंदे सरकार को लेकर भविष्यवाणी करते हुए कहा कि Uddhav thackeray के बिना ShivSena के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता है। हमारी आवाज दबाने की कोशिश मत कीजिए, हम लोग चुप रहने वाले नहीं हैं और महाराष्ट्र में Eknath Shinde और Devendra Fadnavis की सरकार ज्यादा दिन नहीं टिकेगी। इसके अलावा ShivSena नेता Aaditya Thackeray ने भी ये दावा किया है कि सरकार ज्यादा दिन सत्ता में नहीं रहेगी। मेरे शब्दों को मार्क कर ले, ये सरकार जल्द ही गिर जाएगी और महाराष्ट्र को मध्य अवधि चुनाव का सामना करना पड़ेगा। जब मैंने सोचा कि हमने इन लोगों के लिए जो कुछ किया है तो मेरी आंखों से आंसू आ गए, लेकिन ये समय रोने का नहीं है, लड़ने का है। इतना ही नहीं बल्कि Aaditya Thackeray ने तो ये भी कह दिया है कि जो बागी विधायक वापस ShivSena में आना चाहते हैं उनके लिए हमेशा ShivSena के दरवाजे खुले रहेंगे। हालांकि शिंदे गुट का कहना अभी भी यही है कि ShivSena भी उनकी है और सरकार भी उनकी ही रहेगी, लेकिन अब नजर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर है, साथ ही Uddhav thackeray के एक्शन पर है। जिस तरह से इन दिनों thackeray सोच सोच कर कदम रख रहे हैं, उससे कहीं ना कहीं शिंदे गुट और BJP की टेंशन बढ़ी हुई है। आज की स्पेशल रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। देखते रहिए dblive.